नमस्कार साथियों, ये 18 फरवरी यानी आज के फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। जो लोग पेपर देके आ गए हैं देख लीजिए आपने कितने सही किए हैं और आपके हिंदी में कितने मार्क्स बन रहे हैं। दोस्तों पहला सवाल था कि श्यामल का तद्भव शब्द क्या होगा, सांवला होगा। शाखा मृग निम्न में से किसका पर्यायवाची है, याद रखना बंदर का है। और अगर मैं बात करूं समुद्री जहाज जिस पर से सैनिक युद्ध करते थे उसे युद्धपोत कहते थे। किस विकल्प में शुद्ध श्रम भिन्नार्थक है, तो याद रखना अनल का मतलब आग होता है, यानी यहाँ पे सी सही होना चाहिए, गलत था वो बाकी तीनों। खिड़की खुलने से प्रकाश आएगा, ये याद रखना कारक संबंधी अशुद्धियां हैं, यहाँ खिड़की खुलने पर प्रकाश आएगा, कारक संबंधी अशुद्धियां होंगी इसमें। निम्नलिखित में से किसका नाम पुल्लिंग है, समुद्रों के नाम पुल्लिंग होते हैं। निम्न में से कौन सा प्रयोग एक वचन में होता है, तो रोमकूप एक वचन में प्रयोग होगा। अलमारी में कपड़े रखें तो अलमारी अलमारी में कपड़े रखें, ये अधिकरण कारक है। बनाकर में प्रत्यय कर होगा। तरावट में तर धन आवट होगा। आराम कुर्सी एक तत्पुरुष समास है। लक्ष्य का मतलब लाख होता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। जैनेन्द्र जैनेन्द्र का जो जैन धन इंद्र होगा, याद रखना गुण संधि है। निम्नलिखित में से कौन सा विवरण चिन्ह है, बी। निम्नलिखित में कौन सा विशेषण संख्या को दर्शाता है, दर्जन। मच्छर भिन भिनाते हैं, ये नाम धातु है, याद कर लेना नाम धातु है ये। लता मंगेशकर गीत गा रही है, ये अपूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल है। मजदूरों द्वारा पेड़ काटा गया, यह एक कर्मवाच्य है। ठिठक जाना मतलब रुक जाना होगा। अभिज्ञ का अनभिज्ञ होगा। और यहाँ पे बात करें जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, यानी पहला लोकोक्ति, बाकी मुहावरे हैं। वात्सल रस को मिलाकर दस रस होते हैं, ग्यारहवां मत कर देना, ग्यारहवां भक्ति रस होता है, तो दस होगा इसका आंसर, दस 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 सी होगा। निम्न में से संबंधवाचक सर्वनाम आपको, आपको, क्योंकि वो उसका उदाहरण नहीं है। आगे चलते हैं। नील गगन, नील गगन में याद रखना नील गगन सा, अगर जहां सा लगाए वो उपमा अलंकार होगा। हरि का अनेकार्थी दूध नहीं होगा। दोहा और रोला जब मिलते हैं तो कुंडलियां बनती हैं। ये अनसीन पैसेज में मैं तुम्हें आंसर बता दे रहा हूं, बाकी तुम लोग इसे एक बार देख लेना। उसने बोला कार्यप्रणाली की पारदर्शिता का तात्पर्य क्या है, तो याद रखना काम करने के ढंग में बरती गई कुशलता, ठीक है ना। और एक माली का कार्य सरकारी सचिव से भी बेहतर है, माली अपने काम को कुशलता से करे किंतु सचिव ढिलाई बरते। उपयुक्त शीर्षक क्या है, कर्मनिष्ठा की महिमा। आगे चलते हैं। आगे है कि इसमें से सरल वाक्य बनाना है, तो ये बात याद रखना कि दैनिक जीवन में अनेक लोगों से मिलते हैं और वो विभिन्न प्रकार का काम करते हैं, यानी बी बिल्कुल सही होगा। बेहतर का बेहतर का पर्यायवाची ज्यादा अच्छा होगा। सूर सागर सूरदास ने लिखी थी। बिहारी हिंदी मागधी मागधी से संबंधित है। भीतर और बाहर स्थानवाचक है। जो मेघ है ये याद रखना, मेघ जो है वो नीरद उसका पर्यायवाची, नीरद कुल कुल यानी वंश और किनारा, कुल का मतलब होता है वंश और कुल का मतलब होता है किनारा, कल भी बताया था आपको। फेंक कर चलाने जाने वाला जो फेंक कर चलाने वाला हथियार उसे अस्त्र कहते हैं। रामायण वाल्मीकि जी ने लिखी थी। तो ये था पूरा पेपर, और जल्दी से देख लो तुमने कितने सही और कितने गलत किए। तो ठीक है, thank you so much. Video कैसा लगा मुझे बताना और इसे शेयर जरूर करना। Thanks a lot.